नमस्कार गुडलक टिप्स में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अर्पित दूसरी रूज लेकर आते हैं हम आपका दैनिक राशिफल बताएंगे क्या नहीं होने वाला है आज आपके दिन में आपका दिन अच्छा होगा क्या लाप दिलाएगा साथ ही बताएंगे आपकी प तो दोस्य सुन क्या करना है आपको आज के दिन को सफल बनाने के लिए साथ ही क्या कहता है आज का आपका राशिफल बताने के लिए हमारे साथ हमारे स्थ पंडिजी आपका बहुत बहुत फ़ागत हमाल स्टूडियों ने जान सकते हैं आपकी परेशानी और मुश्कलियों से निकलने का हल बस कुछ आसान से उपायों के साथ बस आपको हमें कॉल करना है हमारे नमबर लगातर आपकी टीवी स्क्रीन्स पर फ्लैश हो रहा है कॉल करने के साथ बस आपको हमें अपना नाम जन की तारीक जन का समय और जन का सान मताना है तो देर किस बात किया उठाई अपना फोन और कर दीजे हमें कॉल सली उससे पहले जान लेते हैं आपकी सितारों के हाल और आपकी इतारों की चाल की गुलक्टिव कारकम के सभी दश्कों पर होगान शिव शंकर का मा भगला मुखी का मा लक्ष्मी का शिरवाद और कपैदस्टियों मिशा बनी रहे आप सभी का खल्यान हो आए जानते हैं कि कैसी रहेगी आज के दिन आपकी सितारों की चाल आज के दिन को अच्छा बनाने क सम्रदी तो शरुआत करते हैं आज के दैनिक राशी फ़ल के साथ में रथम जो राशी है तो हमेंश राशी राशी वारे जो हमारे दशक हैं आज अपने काम करने के तरीके को इतना सहज और इतना सरल बनाएं कि आगे चल कर आपको उसका फायदा आष्षय मिलें अपनी कुछ पर अपनी वानी पर नियंतन रखने की कोशिश कीजिएगा आज के दिन की सफलता के लिए अना अथाशम में दवायों का दाना वश्य कीजिएगा पूरा दिन अच्छा गुजरेगा अगली जो राशी हो है व्रशव राशी व्रशव राशी वाले जो हमारे दर्शक है आज अपने फूचर की चिंता में भविश्य की चिंता में अपने वर्तमान को खराब मत कीजिएगा व्यर्थ की चिंताओं के कारण काम से जो आपका वर्क है उससे आज आपका फोकस थोड़ा सा हट सकता है आज के दिन की सफलता के लिए गणी जिवारास को दुरुआ पर दिन अच्छा बोच लेगा अगली जो राशी हो है मितुन राशी मितुन राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज जो आपके सामने हैं और जो यथारत है जो सत्त हैं उसके ऊपर ध्यान दीजिएगा कोशिश कीजिए उतना ही काम करें जितना आप आसाली से कर सकें एक् से प्रॉब्लम से निजात पाने के लिए solutions के लिए निश्य तोर पे आपको अपने efforts तो कर नहीं होंगे और उन efforts से आपको सफलता भी फ्राप्त होगे आज के दिन की सफलता के लिए सरसो के तेल का दीपक जलाकर बजरंग बान का पाठ अवश्य कीजिएगा पूरा दिन अच्छा गुच्रेगा पंडिजी अभी के लिए मैं साथ एक और दर्शक जुड़ गई है पंडिजी अपने बेटे अमित के लिए जानना चाहती है अमित की जन्म की तारीक है पच्छेस आठ उन्निसो नवासी और जन्म का समय है सुबह का च्छे बचकर इगत्तिस मिनट का सरुच जी अपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे शूँ में अपना सवाल पूछे पंडिजी से सरुच जी अपना सवाल पूछे पंडिजी से हलो जी सरुच जी अपना सवाल पूछे हलो पंडिजी जैश्री किष्णा जैश्री किष्णा बेटा हाँ मैं अपने लड़के ही ले पूस पर साथ क्योंकि वो उसका भी तक काम भी नहीं लगा है और सगाई भी उसके भी तक नहीं हुई तो उसके कुनिया में मांग लिए बता दे है लड़की कैसी होनी चाहिए दिखो सरोच जी जहां तक अमित की जनम कुली का सवाल है गुरू की मादशा और गुरू का अंतर इस बच्चे को चल रहा है गुरू की मादशा शुब मादशा क्या लाई जाती है अठरा साल की राओ की मादशा पिसले साल फरवरी 2014 में खत्म हुई अब गुरू की मादशा इसको शुरू हुई है लेकिन कभी भी कोई भी मादशा अपनी अंतर दशा में शुब परिणाम नहीं देती जैसे गुरू में गुरू, राहू में राहू, केतू में केतू, शुक्र में शुक्र तो गुरू में गुरू का अंतर इसका खतम होगा एक अपरेल 2016 को अगले साल एक अपरेल 2016 को उसके बाद गुरू की मादशा शनी का समय शुरू होगा निशित तोर पे अपरेल 2016 के पशाद इसका विवा होगा बहुत अच्छी जगे होगा मांगली कुंडी है इसमें कोई दोराई नहीं है कोशिश करिए कि मांगली की लड़की मिल सके तो अच्छा है नहीं तो नौन मांगली कुंडी इसके साथ चल सकती क्योंकि इसकी कुंडी का जो मंगल है वो अस्त है है तो मंगल लेकिन अस्त है अस्त मतलब पावर नहीं है उसके अंदर दूसरा इसके केरियर इस्थान का जो स्वामी है वो शुक्र इसके कुंड़ी में नीच का होके बैठाए तो यह दिया आप चाते हैं कि यह जीवन में सफल व्यक्ति बने तो एक तो कोशिश करिए कि इस हें इस बच्चे के नाम से हर शुक्रवार को चीटियों को आथा खिलाएं बूरा डालें कुछ भी डालें उसके साथ में शुकरवार के दिन दस वर्ष से छोटी कन्या को एक समय का भोजन करवाई यां, मिठाई दे यां, कुछ दक्षिना दे यां, कुछ दान करें इस बच्चे के नाम से, कम से कम आपको 27 शुकरवार ऐसा करना है, निश्य तोर पे शुकर का जो दोश है वो दूर ह अर्चना जी है दोशा से, जो कि अपनी बेटी संस्कृती के लिए जानना चाहती है, संस्कृती की जन्म की तारीक है 15.7.1999, और जन्म का समय है दोपहर का 1.15 मिनट का, अर्चना जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे शो में, अपना सवाल पूछे पंडे जी से अर्चना जी आगे क्या सा केरिल बनेगा देखो अर्चना पहली चीज तो यह है कि संस्कृती की जन्म कुली में एक तो गन्मून लक्षतर का इसका जन्म है, अशलेशा नक्षतर का जन्म है, पैदा होते ही आपने उसकी पूजा करवा ली है, 27 दिन में जो गन्मून सूरे बुदबुद आदिते योग इस बच्ची की जन्म कुली में है, मांगली के है, नो डाउट मंगल भी है, शनी भी है, लेकिन इस बच्ची की जन्म कुली में एक समस्या यह है कि इसके कुली में शनी जो है वो नीच का होके बैठाई, शनी अगर नीच का हो जाता है, वो भी सब्तमभाते सुक्क Wakati gentebol is a इंदर फ्लक्सेशन खरवा देता है तो इदियारी आप चाहते हैं कि इस बच्ची का मन अच्छा रहे शक्षय अच्न सिर्ऴ्ठी भी अ कि जीवन भर इतु को ना मुंगा मैंटीको मुंगा के दिन धर्वा धारन करवा दिजिएगा ध्यान रिखिए कि सवाच्य रत्ति से कम का नहीं होना चीए और इस बच्ची के आदत में डाली कि इसको हन्मान 40 का पार्ट नहीं में तुरूप से करना है सुर्य भवान को जलने में तुरूप से चड़ाना है तोलसे जी के दीपक अवश्य जलाना है बाकी इसकी जनम कुली अच्छी और को विशिष समझ चाते हैं अगर आप भी जानना चाहते हैं अर्चनाजी की तरह अपनी समझ चाहूंगा समाधान पंडेजी से तो आप भी हमें कॉल कर सकते हैं हमार नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्ल जैशे किष्णा बेटा पंडी जी मुझे है ना मेरी बेहन उसके बारे में पूछना है अभी उसमें बीए ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है वो आगे बीए च्रंसकर से करना चा रही है तो क्या उसका ही सही रहेगा और आगे उसका फ्यूचर कैसे रहेगा उसमें गॉर 17 जनवरी में शनी की मादशा उतर जाएगी और फिर बुद की मादशा शुरू होगी इसके जीवन का सर्वसिस्ट समय निश्र तोर पे इस बच्ची की कुल्डी में सरकारी योग है संस्रत के अंदर वो करना चाहती कर सकती लेकिन मुझे लगता है कि और भी सेक्टर इस ब बच्ची के लिए खुल रहे हैं इसकी कुल्डी बहुत अच्छी है सरकारी नोकरी का योग निशित तोर पे है आने वाच कहते हैं कि जब शनी की मादशा उतरती तो बहुत कुस देख के जाता है सन 2016 इस बच्ची की लाइफ के लिए एक टर्निंग येर साबित हो सकता है क् 2017 से बुद्ध की मादशा निशित तोर पे इसके जीवन में बहुत शुब परिड़नाम लेके आती वी दिखरी इसको बुली एक तो निमित रूप से गउसेवा इसको आवश्य करनी है निमित रूप से तुलसी जी की अरादना सुर्य भवान को जल चड़ाना हनमान चले सा कपाट करना और गाहितरी मंत्र कम से कम 11-21 बार इस बच्ची को रोज जाप करना चाहिए चाहिए अभी के लिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं क्या कुछ खास है आज करक सिंग और कन्या राशी वाले चातकों के लिए करक्राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज आपको आपके जो इंपोर्टेंट डिसीजन से या कुछ प्राब्लम से तो उनके लिए आज आपको फिकर नहीं करने हैं चिंता नहीं करने हैं डोंट टेक एनी टेंशन उन प्राब्लम्स को समय पे छोड़तीजिए समय ही उसका सॉलूशन देगा आपका काम सिर्फ परिश्रम करना हैं मैनत करना हैं बिजनस में लाब होगा आज के दिन की सफलता के लिए भगान शीव के अरादना करके दिन के शिरुवात कीजिएगा अगली जो राशी वो है सिंग राशी सिंग राशी वाले जो हमारे देशक हैं आज के दिन आपको जो भी काम करना है उसमें अपना कॉन्फिडेंस बनाये रखेगा आत्मिश्वाशी निश्यत तोर पर धौपैर के पश्याद आपके जो अधूरे जो कारे हैं जटिल रुक कल्प करके दिन की शिरुवात कीजेगा यदि एक दिन सब्ता में हम यह सोच ले कि आज हमें जूत नहीं बोलना है तो भी आप एक बहुत बड़ा पुन्य अर्जिन कर लेते हैं अगली जो राशी हो है कन्या राशी कन्या राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज कामकाज क दिन की शुरुवात कीजेगा पूरा दिन अच्छा पुछेगा पंडीजी अभी के लिए सोनु जी जुडवे हैं हमारे साथ किशनगड से जो कि अपने भाई मुकेश के लिए जानना चाहती है मुकेश की जन्म की तारीक है बाइस च्छे उन्यसो निन्यान में और जन्म क का ग्यान भी था बच्पन में जो हमने ध्यान ने दिया तो अब तो भूल चुका है और मतलब इसमें कंवेंसिंग पावर बहुत अच्छा है कोई भी इसको डाट में सकता तो इसका देख के बताईए कि इसका भविश्य क्या होगा देखो ऐसा है भी टाट इस बच्चे की जनम कुड़ी में इसका जो लगनेश है वो सूरे है और सूरे जिसका लगनेश हो तो निश्यत तोर पर सूरे के समान बच्चे ऐसे तेजस भी हो जाते हैं लेकिन इस बच्चे के साथ समस्या यह है कि इसके भाग्यस्तान में शत्रुभाव का अदामपत्य घर का जो मालिक है शनी वो इसके भाग्यस्तान में नीच का होके बैठ गया आप बहुत ब्रिलियंट है लेकिन आप गर आपका अलग सपोर्ट नहीं करेगा तो आप क्या करे उपर से राहू के 18 साल की मादशा चल रही है। राहू, बुद्ध और शुक्र तीन ग्रह एक साथ में द्वादर्श भाव में बैड़ गया। बुद्ध शुक्र की जो यूती है, निश्यत तोर में प्रवासी वेक्ती बनाती है। घर से बाहर निकलके जनमस्तान से बाहर निकलके इस बच्चे को सफलता प्राप्त हो सकती है। जान रखे किसी भी गलत संगत के अंदर नहीं पढ़ें, किसी गलत संगत का यहां अर्थ यह है कि किसी के लेंदेन में नहीं पढ़ना है, जमानत गारंटी, नहीं लेनी, बाकि इसकी जनम को लिए अच्छी है। जल्दो आपस लोटते हैं, गुडले टिप्स में।